हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Neelam Ki Recipes, मैं हूं नीलम। तो आज आपके लिए मैं लेके आई हूं फिर से यूनिक सा salad decoration. कटिंग तो सेम ही है जैसा कि आप देख रही हैं, मैं बिल्कुल सिंपल कटिंग करती हूँ, फिर भी बहुत लोगों के रिक्वेस्ट होते हैं कि कटिंग मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो इसके लिए आप प्लीज़ स्टेप बाय स्टेप मेरे कटिंग को देख लिया कीजिए। यहाँ पे मैं टोमेटो का रोज़ बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अभी तक नहीं किया है तो, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। छोटी सी घंटी को हिट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, नहीं तो वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगी। तो इसमें देखिए मैंने अभी टोमेटो कट किया है, उसके पहले मैंने कैरेट कट किया है। तो सारे सब्जियों को सिंपल तरीके से कट करते हैं। अगर आपको थोड़ा सा मुश्किल लगता है तो ये टोमेटो का रोज़ बनाना तो बहुत सिंपल है। टोमेटो के पतले पतले आपने देखे कि सर्कल शेप में मैंने इसके जो रैपर है यानी कि छिलके हैं वो निकाल लिए। छिलके बहुत इंपॉर्टेंट है निकालने, क्योंकि बीच में अगर इसका छिलका टूट गया यानी रबर टूट गया तो आपका रोज़ जो है वो कंप्लीट नहीं बन पाएगा। तो इसलिए सावधानी से छिलके को उतार लें। बाकी डिटेल्स में वीडियो अगर आप देखेंगे कि किस नाइफ का यूज़ मैं करती हूँ तो उसका आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी लिंक, वहाँ से आप चेक कर लेना। यहाँ पे बीट रूट है, बीट रूट एक हेल्प आपकी कर सकती हूँ कि बीट रूट का चुनाव हमेशा पतले पतले और छोटे बीट रूट का ही करें। तो इस तरह सारे कटिंग कंप्लीट है। अब हम डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक प्लेट मैंने लिया है और इसमें सबसे पहले कुकुम्बर मैं ऐड करूंगी। यहाँ पे कुकुम्बर को मैंने इस तरह लंबे शेप में कट कर लिया है और अगर आप चाहें तो आप इसे अपने पसंद के सर्कल सर्कल शेप में भी कट कर सकती हैं। तो यहाँ पे इस तरह मैंने इसे कट कर लिया है और इसको मैं क्या करूँगी कि इस तरह अगर इसके वीडियोस अगर आप देखना चाहती हैं तो उसके भी लिंक मैं डाल दूँगी, वहाँ से आप मेंशन कर लेना और सॉरी चेक कर लेना। और वैसे मैं बहुत सारे डेकोरेशन बताती रहती हूँ क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी मिस हो गई थी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से ये हमारा कुकुम्बर जो है डेकोरेट किया है। यहाँ पे आप कैरेट भी रख सकती हैं, बीटरूट भी रख सकती हैं। पहले भी मैं आपको हमेशा बताती हूँ, तो हमेशा एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि salad डेकोरेशन में एक चीज़ आपको करना है कि क्या डेकोरेट कर रहे हैं हम वो देखिए। सब्जियों में मैं आपको एक एक सब्जी डेकोरेट करना बताऊं, क्योंकि वैसे तो मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, बट अगर आप मिस कर देते हैं, नहीं देख पाते हैं, तो एक चीज़ आपसे क्लियर कर दूं कि सब्जियां एक छोटी सी प्लेट होती हैं, उसमें सारी सब्जियां अगर आपकी नहीं आ पाती तो कोई नहीं, आप एक एक लेयर डाल लो। जैसे मैंने यहाँ कुकुम्बर डाला, फिर बीटरूट, फिर यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कैरेट। तो आप यहाँ कैरेट से पहले अनियन ऐड कर सकती हैं, उसके बाद टोमेटो ऐड कर सकती हैं, उसके बाद कुकुम्बर ऐड कीजिए या आप कैरेट ऐड कीजिए। तो सारे सब्जियों को भी अगर आप चाहें तो एक एक लेयर आप डाल के और सारे सब्जियों को भी ऐड कर सकती हैं। मैं को, कोशिश करूँगी कि जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ उसमें आपके सारे सब्जियों को, सारे वेजिटेबल को सॉरी मैं ऐड कर दूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह कैरेट को ऐड कर लिया सर्कल सर्कल शेप में। अब यहाँ पे थोड़े से जगह, क्योंकि रोज़ मैं रखूँगी तो वो दिखेगा नहीं, तो यहाँ पे मैं रेडिश यानी कि मूली ऐड कर रही हूँ। तो मूली को इस तरह से हम डेकोरेट कर लेंगे और यहाँ पे हम रोज़ जो हमारा है उसको शिफ्ट कर देंगे। तो इससे क्या होगा कि पूरा सैलेड का सेल जो प्लेट है वो कंप्लीट हो जाएगा। अभी लग रहा है ना बिल्कुल अनकम्प्लीट। तो जैसे ही रोज़ मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगी, ये देखिए हो गया सैलेड का प्लेट कंप्लीट। बट ये अगर प्लेट आप थोड़ा सा इसमें ट्विस्ट ला सकते हैं, जो आपका कुकुम्बर है वहाँ पे, यहाँ पे ये देखिए मैं छोटे छोटे जो सर्कल स्लाइसेस यहाँ पे कैरेट के रखूँगी। तो देखिए पूरा प्लेट जैसे जैसे मैं रख रही हूँ आप देख रहे हैं कि सैलेड का प्लेट चेंज हो रहा है, लग रहा है ना। तो इस तरह यूनिक तरीके से आप सैलेड का डेकोरेशन कर सकती हैं। तो चलिए आज का डेकोरेशन इतना ही। अब आप सभी को मेरा डेकोरेशन कैसा लगा कमेंट करके बताना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूल गए तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए किसी नए यूनिक डेकोरेशन के साथ फिर मिलते हैं।